नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
राफेल से घबराए चीन ने लद्दाख से 200 मील दूर स्थित अपने होटन एयरबेस पर अपने सबसे आधुनिक Chengdu J twenty stealth fighter jet तैनात कर दिए हैं। सैटेलाइट इमेज में चीन के होटन एयरबेस बेस पर दो जे ट्वेंटी फाइटर जेट की तस्वीर देखा गया है। इससे पहले इन फाइटर जेट को इस एयरबेस पर पहले नहीं देखा गया था। चीन मीडिया में जे ट्वेंटी जेट की तस्वीर वायरल हो रही है। लद्दाख के पास जे ट्वेंटी जेट की तैनाती भारत और चीन के बीच तनाव और ज़्यादा बढ़ा सकता है। झारखंड मौसम विभाग के अनुसार झारखंड के सभी जिलों में 21 अगस्त तक बारिश होने की संभावना है। मौसम विभाग ने अलर्ट जारी करते हुए बताया कि इस दौरान वज्रपात भी हो सकती है। किसानों को खेतों में जाने से मना किया है। पारा शिक्षक अस्थायीकरण नियमावली प्रस्ताव। झारखंड के पारा शिक्षकों के आंदोलन और उनकी धमकी का असर दिखने लगा है। सरकार की ओर से उनके लिए खुशखबरी है। Hemant Soren की सरकार ने पारा शिक्षकों के अस्थायीकरण व वेतनमान सेवा संबंधी नियमावली का प्रस्ताव तैयार कर लिया है। हालांकि अभी तक इस पर अंतिम निर्णय नहीं लिया गया। इसकी फाइल फिलहाल विधि विभाग के पास है। विधि विभाग सरकार को इस प्रस्ताव पर अपनी राय देगा। इसके बाद प्रस्ताव को राज्य सरकार के पास भेजा जाएगा, फिर इसे कैबिनेट की बैठक में रखा जाएगा। प्रस्ताव को कैबिनेट की मंजूरी मिलने के बाद ही इसे लागू किया जा सकेगा और इसका लाभ पारा शिक्षकों को मिल सकेगा। झारखंड में आज नौ सौ सड़सठ नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो पूर्वी सिंहभूम से दो सौ आठ, रांची एक सौ पचास, देवघर एक सौ उनतीस, पलामू बयासी, हजारीबाग सड़सठ, लातेहार इकतालीस, रामगढ़ अड़तीस, सरायकेला सत्ताईस, पश्चिमी सिंहभूम तेईस, खूंटी उन्नीस, साहेबगंज अठारह, कोडरमा सोलह, बोकारो चौदह, गोड्डा तेरह, पाकुड़ बारह, दुमका व सिमडेगा से दस दस, धनबाद आठ, जामताड़ा छः, गढ़वा चार, गिरिडीह व चतरा से एक एक मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या छब्बीस हज़ार तीन सौ है, जबकि सोलह हज़ार पाँच सौ छियासठ लोग स्वस्थ हुए और दो सौ अठहत्तर की मृत्यु हुई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या अट्ठाईस लाख पैंतीस हज़ार आठ सौ बाईस है, जबकि बीस लाख छियानवे हज़ार अड़सठ लोग स्वस्थ हुए और तिरपन हज़ार नौ सौ चौरानवे की मृत्यु हुई है। भारत में नए केस उनहत्तर हज़ार एक सौ छियानवे मिले हैं, जबकि उनसठ हज़ार तीन सौ पैंसठ लोग स्वस्थ हुए हैं। बुधवार को नौ की मौत हुई है, जिसमें रांची के डॉक्टर भी शामिल हैं। वहीं जमशेदपुर से छह, रामगढ़ से एक और बोकारो से एक मरीज की मौत हुई है। बुधवार को आठ सौ सत्तावन मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। एक्टिव केस इस प्रकार हैं: रांची पच्चीस सौ इक्यावन, पूर्वी सिंहभूम बाईस सौ उनसठ, धनबाद तीन सौ अंठावन, गिरिडीह एक सौ बासठ, बोकारो दो सौ बाईस, चतरा एक सौ चौबीस, देवघर दो सौ पाँच, दुमका एक सौ ग्यारह, गढ़वा एक सौ चौवन, गोड्डा बासठ, गुमला दो सौ छियालीस, हजारीबाग तीन सौ अड़तालीस, जामताड़ा बासठ, खूंटी दो सौ अठारह, कोडरमा दो सौ पचपन, लातेहार दो सौ चौरासी, लोहरदगा एक सौ पंद्रह, पाकुड़ छियासी, पलामू चार सौ अट्ठाईस, रामगढ़ दो सौ अंठानवे, साहिबगंज दो सौ चार, सरायकेला तीन सौ चौबीस, सिमडेगा एक सौ छियासी, पश्चिमी सिंहभूम दो।
मुख्यमंत्री समेत आठ मंत्री होम क्वारंटीन। मुख्यमंत्री Hemant Soren एक बार फिर होम क्वारंटीन में चले गए हैं। यह तीसरा मौका है जब मुख्यमंत्री होम क्वारंटीन में गए हैं। इस बार झारखंड के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता के कोरोना से संक्रमित पाए जाने की वजह से सीएम को क्वारंटीन में जाना पड़ा है। बता दें कि सीएम पहली बार पेयजल एवं स्वच्छता मंत्री मिथिलेश कुमार के कोरोना संक्रमित होने के बाद क्वारंटीन हुए थे। इसके बाद मुख्यमंत्री आवास में कई लोगों में कोरोना के संक्रमण की पुष्टि के बाद वह होम क्वारंटीन में चले गए थे। मुख्यमंत्री आवास और मुख्यमंत्री के कार्यालय को पूरी तरह सैनिटाइज करवाया गया था। स्वास्थ्य मंत्री के कोरोना पॉजिटिव पाए जाने के बाद झारखंड के मुख्यमंत्री समेत सरकार के आठ मंत्रियों ने खुद को होम क्वारंटीन कर लिया। 21 अगस्त को रिम्स में प्लाज्मा डोनेट करेंगे जवान। आगामी 21 अगस्त को रांची के रिम्स में मेगा कैंप लगेगा, जिसमें कोरोना को मात देकर स्वस्थ हुए जवान अपना प्लाज्मा डोनेट करेंगे। कोरोना संक्रमित मरीजों के इलाज के लिए पुलिसकर्मी और जवान प्लाज्मा दान कर रहे हैं। संक्रमित मरीजों की पहचान के लिए सभी जिलों में चलेगा टेस्टिंग अभियान। झारखंड में कोरोना के मरीज की पहचान के लिए राज्य सरकार ने सभी जिलों में स्पेशल रैपिड एंटीजन टेस्टिंग अभियान चलाने का फैसला किया है। राज्य सरकार ने प्रदेश के सभी लोगों से अपील की है कि यदि किसी व्यक्ति में संक्रमण संबंधी लक्षण हैं अथवा किसी कोरोना वायरस संक्रमित व्यक्ति के संपर्क में वे आए हैं तो निर्धारित केंद्रों पर जाकर स्वेच्छा से जांच करवाएं और इस अभियान को सफल बनाने में सरकार की मदद करें। झारखंड में यूरिया की मांग बढ़ी। यूरिया की कमी दूर करने के लिए कृषि विभाग ने तय सप्लाई प्लान को पूरी करने के लिए केंद्र सरकार से बात की है। प्रयास किया जा रहा है कि किसानों को समय से यूरिया मिल जाए। इसके बावजूद कई जिलों में यूरिया की कमी की शिकायत आ रही है। कृषि मंत्री बादल ने अधिकारियों को निर्देश दिया है कि किसानों को हर हाल में तय कीमत और समय पर खाद मिलना चाहिए। एमवी राव बने रहेंगे डीजीपी। झारखंड के डीजीपी एमवी राव बने रहेंगे। इनकी नियुक्ति को चुनौती देने वाली याचिका को सुप्रीम कोर्ट ने खारिज कर दी है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि यह सर्विस मैटर से जुड़ा मामला है, इसे जनहित याचिका नहीं माना जा सकता। सुप्रीम कोर्ट में प्रहलाद सिंह ने याचिका दाखिल कर डीजीपी की नियुक्ति को चुनौती दी थी। स्कूल डेवलपमेंट फंड में 50 फीसदी की कटौती। कोरोना महामारी का असर राज्य के सरकारी स्कूलों के विद्यालय विकास अनुदान की राशि पर भी देखने को मिल रहा है। पिछले वर्ष 2019-20 जिन स्कूलों को विकास अनुदान की राशि दी गई है, उनकी राशि में इस साल 2020-21 में 50 फीसदी की कटौती की जाएगी। योजनाओं का लाभ लाभुकों को दिलाना प्राथमिकता। खूंटी उपायुक्त। खूंटी उपायुक्त शशि रंजन की अध्यक्षता में बुधवार को डीएलसीसी की हुई बैठक में अग्रणी जिला प्रबंधक ने पीपीटी के माध्यम से सरकार द्वारा संचालित योजनाओं की जानकारी दी। मौके पर उपायुक्त ने बैंक प्रबंधकों को कई दिशा निर्देश दिए। उपायुक्त ने विभिन्न योजनाओं की उपलब्धियों की समीक्षा की और नाबार्ड, पीएलपीए, किसान क्रेडिट कार्ड, महिला स्वयं सहायता समूह की क्रेडिट लीकेज, की उपलब्धियां, प्रधानमंत्री मुद्रा योजना एवं सीडी रेशियो सहित अन्य बिंदुओं को दिशा निर्देश दिए। समीक्षा के क्रम में किसान क्रेडिट कार्ड योजना के अंतर्गत प्रगति की समीक्षा की गई तथा किसानों को केसीसी ऋण उपलब्ध कराने का निर्देश दिया गया। बच्ची की मौत और बैंक घोटाले की जांच करेगी सीबीआई। सरायकेला में सहकारिता बैंक में अढ़ाई करोड़ के लोन घोटाले से जुड़े ताजा मामला और पलामू के सतबरवा में तीन साल की एक बच्ची की मौत के मामले की जांच अब सीबीआई करेगी। राज्य पुलिस मुख्यालय के आदेश पर सीआईडी दोनों मामले का अनुसंधान अपने हाथ में लेगी। एक मास्क अनेक जिंदगी के तहत बांटे तीन हजार मास्क। रामगढ़ में कोरोना को देखते हुए रोटरी दामोदर वैली ने अपने बीसवें प्रोजेक्ट को आगे बढ़ाते हुए एक मास्क अनेक जिंदगी अभियान शुरुआत की है। इसके तहत करीब पाँच हजार मास्क बांटने का लक्ष्य निर्धारित किया गया था। बुधवार को इसी क्रम में रोटरी दामोदर वैली के द्वारा रामगढ़ के चट्टी बाजार गोला रोड में कोरोना से बचाव के लिए जागरूकता अभियान चलाया गया, जिसके तहत तीन हजार से अधिक मास्क का वितरण किया गया। सुशांत सिंह राजपूत मामले में सुप्रीम कोर्ट का फैसला स्वागत योग्य सांसद। रांची के सांसद संजय सेठ ने सुशांत सिंह राजपूत मामले में सुप्रीम कोर्ट की ओर से सीबीआई जांच की अनुमति देने के फैसले का स्वागत किया है। सेठ ने बुधवार को कहा है कि यह सत्य की जीत हुई है, सत्य कभी परास्त नहीं हो सकता, यह न्याय की जीत है। धनबाद में 20 और 21 अगस्त को 10,500 जांच की जाएगी। उपायुक्त। धनबाद जिला में कोरोना पर काबू पाने तथा उचित प्रबंधन के लिए 20 तथा 21 अगस्त को 10,500 लोगों की जांच की जाएगी। इस संबंध में धनबाद डीसी सह अध्यक्ष जिला आपदा प्रबंधन प्राधिकार उमाशंकर सिंह ने जानकारी दी है। रामगढ़ के गोला वन क्षेत्र में हाथियों के तबाही से अलर्ट जारी। गोला वन क्षेत्र में हाथियों का झुंड तबाही मचा रहा है। पिछले पाँच दिनों से इस क्षेत्र में छह जंगली हाथी घूम रहे हैं। वे न सिर्फ फसलों को नुकसान पहुंचा रहे हैं, बल्कि वे इंसानों की जान भी ले रहे हैं। अब तक दो ग्रामीण की जान जा चुकी है। पूरे क्षेत्र में दहशत का माहौल कायम हो गया है। बता दें कि बुधवार को डीएफओ डॉक्टर विजय शंकर दुबे ने बताया कि गोला प्रखंड के वैसे सभी गांवों में लोगों को अलर्ट किया गया है। केंद्र में कांग्रेस सरकार गठन के बाद सख्त कानून बनाया जाएगा। उरांव। झारखंड प्रदेश कांग्रेस की ओर से पूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गीय राजीव गांधी की जयंती के पूर्व संध्या पर बुधवार को रांची में सामाजिक दूरी के साथ कार्यक्रम आयोजित कर उन्हें भावभीनी श्रद्धांजलि दी। प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष रामेश्वर उरांव ने रांची के बिरसा चौक के निकट आयोजित कार्यक्रम में सबसे पहले पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी की पुण्यतिथि पर माल्यार्पण कर उन्हें श्रद्धांजलि दी। उन्होंने कहा कि केंद्र में कांग्रेस सरकार गठन के बाद सख्त कानून बनाई जाएगी।
किसान संघ द्वारा खाद की कालाबाजारी पर रोक की मांग। भारतीय किसान संघ के जिला अध्यक्ष अनिल कुमार पांडे के नेतृत्व में बुधवार को गढ़वा जिला के किसानों ने उपायुक्त राजेश कुमार पाठक से मुलाकात की। इस दौरान जिला अध्यक्ष के नेतृत्व में किसानों ने उपायुक्त के समक्ष अपनी समस्याएं रखी तथा समस्या के समाधान की मांग की। किसानों ने उपायुक्त से गढ़वा जिला में हो रही खाद की कालाबाजारी पर रोक लगाने की मांग की है। स्वास्थ्य व्यवस्था को रखे दुरुस्त, अन्यथा होगी कार्रवाई। देवघर उपायुक्त। देवघर के उपायुक्त सह जिला दंडाधिकारी कमलेश्वर प्रसाद सिंह ने अस्पतालों में होने वाले कुव्यवस्था संबंधित मामले पर संज्ञान लेते हुए civil surgeon doctor Vijay Kumar Singh को निर्देशित किया है कि वे अपने स्तर से इस मामले पर आवश्यक कार्रवाई करें एवं देवघर जिला के सभी अस्पतालों में मूलभूत सुविधाओं सहित सभी आवश्यक व्यवस्थाओं को जल्द से जल्द चुस्त दुरुस्त करें। पुलिसकर्मी प्लाज्मा डोनेट करें डीजीपी। डीजीपी एमवी राव ने कोरोना को हराकर स्वस्थ हुए पुलिसकर्मियों से प्लाज्मा डोनेट करने की अपील की है। डीजीपी ने राज्य पुलिस के वैसे सभी पुलिस पदाधिकारियों और पुलिसकर्मियों से जो कोरोना संक्रमण से संक्रमित थे और अब स्वस्थ होकर चौदह दिन के होम क्वारंटीन अवधि पूरा कर चुके हैं, उन सभी पुलिस पदाधिकारियों एवं कर्मियों से राज्य के अन्य कोरोना संक्रमित नागरिकों के लिए प्लाज्मा डोनेट करने की अपील की है। धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों को व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करें। आप कमेंट में अपना सुझाव दे सकते हैं। Thank.